लखनऊ के इंटीरियर शहर बिना पुलिस बिना सिक्योरिटी के शूटिंग की अगर किसी आदमी ने हिंदुस्तान में कभी हिंदी फिल्म देखी होगी तो KC Bokadia को ज़रूर जानता है। मैं समर्पित हूँ श्री आदित्यनाथ योगी जी को। उनके यहाँ मैं जब गया पहली बार मिला तो मुझे ऐसा लगा मैं किसी मंदिर में आ गया हूँ। तो OTT आने से कई नए लोगों को पुराने लोगों को सबको काम मिला है।
नमस्कार, मैं हूं मानसी और आप देख रहे हैं सिटी हेडलाइंस। आइए आपको मिलवाते हैं दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित देश के लोकप्रिय डायरेक्टर प्रोड्यूसर KC Bokadia जी से, जिसने फिल्म इंडस्ट्री में अपने 50 साल पूरे किए हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास प्रोग्राम में। सर, ये बताइए, आप लखनऊ आए हैं, आपको यहाँ कैसा लग रहा है?
अभी मैं आपको क्या बताऊं, लखनऊ तो अभी एक साल हुए मुझे आते हुए और पहले पिक्चर कंप्लीट की सिग्नेचर, अनुपम खेर, अन्नू कपूर, मनोज जोशी, रणवीर शौरी, महिमा चौधरी, वो पिक्चर सेंसर हो गई है और उस पिक्चर को कई अवार्ड मिल रहे हैं अभी। इसके बाद अभी सेकंड पिक्चर लखनऊ अच्छा लगा तभी मैं वापस आया हूँ। और अभी एक पिक्चर हमने कंप्लीट की है तीसरी बेगम, उसमें भी अच्छी स्टार कास्ट है और अच्छे से शूट किया। मेरे को आपको बताऊं, मैं ऑलमोस्ट फिफ्टी इयर्स हो गया, मोर देन सिक्सटी फिल्में शूट कंप्लीट की है, रिलीज की है। और सिक्सटी फिल्म में everywhere every corner of the India we shot it. But जब लखनऊ में हम लोगों ने शूटिंग की अभी चार दिन पहले, और आप यकीन करें मतलब बिल्कुल लखनऊ के इंटीरियर शहर, पुराने शहर के अंदर गलियों में की है। और मैं वहाँ जाके बड़ा ताजुब किया कि सर बिना पुलिस बिना सिक्योरिटी के शूटिंग की, इतने अच्छे पब्लिक, इतने शांत पब्लिक, इतने कोऑपरेटिव पब्लिक। हमने पूछा यार ये क्या चक्कर है, हम लोग तो कहीं बिना पुलिस और उसके शूट ही नहीं कर पाते हैं। तो बोले सर जैसा राजा वैसा प्रजा। मैं समझा नहीं, मैं बोले सर हमने कहा हमारे यार पहले बम्बई में बहुत डर था, दहशत थी, यूपी में बहुत लफड़े होते हैं, गुंडागर्दी होती है और सड़कों पे शूटिंग करना मुश्किल होता है, यहाँ तो मुझे कुछ नज़र ही नहीं आता। तो ये सब जहाँ तक मुझे लगता है ये श्री चीफ मिनिस्टर साहब का वर्चस्व है और इनकी वजह से एक एटमॉस्फेयर चेंज हुआ है। और ये सिर्फ यहाँ नहीं, बम्बई में भी हुआ है। बम्बई में भी लोगों को प्रोड्यूसर में सारे जो भी निर्माता उनको एक सेटिस्फेक्शन है कि यार चलो लखनऊ चलते या यूपी में चलते। इसलिए यूपी का माहौल अच्छा है, यूपी की लोकेशन बहुत अच्छी है। और मैं तो प्योरली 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 मैं आपको बताऊं, मैं समर्पित हूँ श्री आदित्यनाथ योगी जी को। उनके यहाँ मैं जब गया पहली बार मिला तो मुझे ऐसा लगा मैं किसी मंदिर में आ गया हूँ। और वो बिल्कुल ठीक बोल रहा हूँ, बिना लालच के बोल रहा हूँ। और कुछ लालच क्या होगा सर, अच्छे लोग अच्छे हैं तो अच्छे हैं।
कोई गुलाब का फूल है तो उसको बोलने की ज़रूरत नहीं, उसकी खुशबू से मालूम पड़ता है। तो सारी दुनिया को पता है साहब कि जो कुछ यूपी में कुछ अच्छा हो रहा है, जो भी माहौल चेंज हुआ, वो चीफ मिनिस्टर साहब की वजह से, योगी साहब की वजह से हुआ। तो KC Bokadia purely is coming because of respected Shri Yogi साहब। यहाँ आने के बाद लोगों से दोस्ती बढ़ी, कुछ लोग और दोस्त बने और बहुत अच्छा सा माहौल है, यूपी का शूटिंग का माहौल है। हर चीज़ यूपी में लोकेशन अच्छी है, प्राकृतिक सौंदर्य अच्छा है। अभी मैंने बनारस भी शूट करके आया, वहाँ भी बिना पुलिस के किया सर, बताइए।
सर, जिस फिल्म की यहाँ शूटिंग चल रही है वह किस विषय पर है?
देखिए, फिल्म का टाइटल है तीसरी बेगम, मतलब अंडरस्टूड है, पहले दो बीवियाँ होगी और तीसरी जब आई है, अब आदमी एक की बजाय दूसरे को संभालना मुश्किल होता है। बोकाडिया जी ने पिक्चर प्लान की है तीसरी बेगम, तो उस करेक्टर को जो हस्बैंड करेक्टर होगा या जो भी फिल्म में प्रॉब्लम होगी कितनी ज़्यादा होगी, और जब तक कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं दिखावें तो पिक्चर में कुछ करने को मज़ा नहीं आता है। तो बहुत ग्रेसफुली अच्छी फिल्म है, one of the best film of मेरी है सर। बस।
सर, ये फिल्म कब तक सबको देखने के लिए मिलेगी?
हाँ मैम, ये शूटिंग कंप्लीट हो गई है कल और आई थिंक अक्टूबर में रिलीज़ हो जाएगी। एंड बहुत अच्छी फिल्म, एक बार फिर बोलता हूँ sir, it's really good film, purposeful film. मैंने तो हमेशा अच्छी फिल्में बनाने की कोशिश की है। अब चाहे प्यार झुकता नहीं हो, तेरी मेहरबानी हो, नसीब अपना अपना, कुदरत का कानून, आज का अर्जुन, फूल बने अंगारे, हम तुम्हारे सनम, कितनी फिल्में, सब फिल्में और हर भाषा में बनाए हमने, मराठी, गुजराती, बंगाली, तमिल, तेलुगु, पंजाबी, हिंदी तो बना ही रहे हैं। और अभी एक पिक्चर फिर अगले हफ्ते शुरू हो रही है। तो इस साल में मैं समझता हूँ इन दिस ईयर पांच पिक्चरें में रिलीज़ हो जाएगी। एक पिक्चर हमारी सुपरहिट थी तेरी मेहरबानी जैकी श्रॉफ कुत्ते के साथ, अभी वही जैकी श्रॉफ तो नहीं है लेकिन तेरी मेहरबानी पार्ट टू बनाया, वो भी सेंसर हो गई है। तो इस साल में एज आई बोल रहा हूँ जैसे कि पांच पिक्चर आ जाएगी सर। और मैं कोई पैंतीस पिक्चरों से ज़्यादा डायरेक्ट किया हूँ। रजनीकांत के साथ पांच पिक्चर किए, अमिताभ बच्चन साहब के साथ दो दो पिक्चर किए, शाहरुख, सलमान, शाहरुख खान साहब, सलमान जी, अजय देवगन, सनी देओल, दुनिया भर के हर एक्टर ने हमारे साथ काम किया है। चाहे मनोज कुमार से लो, संजीव कुमार, राजकुमार, फिरोज खान, नीतू सिंह, प्रियंका चोपड़ा। प्रियंका चोपड़ा की पहली फिल्म हमारी थी गोविंदा के साथ। ऐसे कई स्टोरी है, पर उस बात में कुछ आना जाना नहीं है। अब गुड मेकर, फैमिली पिक्चर बनाता हूँ, अच्छी पारिवारिक फिल्म बनाता हूँ, इसीलिए मेरा एक बहुत रिस्पेक्ट है। अगर किसी आदमी ने हिंदुस्तान में कभी हिंदी फिल्म देखी होगी तो KC Bokadia को ज़रूर जान।
सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें तमाम जानकारी देने के लिए और हमारी सिटी हेडलाइन की पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
धन्यवाद।
देखते रहिए सिटी हेडलाइंस। नमस्कार।